Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में बात करेंगे जो बैच 2022 डीएलएड ट्रेनी से संबंधित है। मथुरा जनपद के डीएलएड बैच 2022 के ट्रेनीज की इंटर्नशिप स्टार्ट होने वाली है। इसके लिए पोर्टल पर चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो गई है। तो इस वीडियो में हम आगे देखेंगे कि बैच 22 के जितने भी ट्रेनीज हैं उनको किस तरीके से अपने विद्यालय के विकल्प पूरित करने हैं कि जिससे वो अपने इंटर्नशिप में पार्टिसिपेट कर पाएँ। सबसे पहले गूगल पर अपना DIET Mathura सर्च करेंगे। DIET Mathura की वेबसाइट ओपन हो जाएगी, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद इनको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो मथुरा डाइट की वेबसाइट पर यहाँ ऑप्शन आएगा एक यूजर लॉगिन का, राइट साइड पर। यूजर लॉगिन पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ से उनको ट्रेनीज लॉगिन सेलेक्ट करना है। ट्रेनीज लॉगिन सेलेक्ट करने के बाद अपना बैच चूज करेंगे, 2022 बैच है। कॉलेज, जिस कॉलेज में वो पढ़ रहे हैं वो कॉलेज रहेगा। रजिस्ट्रेशन नंबर में वो रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। अगर उन्होंने ऑनलाइन काउंसलिंग के थ्रू एडमिशन लिया है तो जो यूपीडीएलएड वाले साइट पे रजिस्ट्रेशन किया था तो वहां से जो रजिस्ट्रेशन नंबर मिला था वो रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है। अगर किसी बच्चे ने माइनॉरिटी सीट पर एडमिशन लिया है तो वो अपने कॉलेज से रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त करेगा और वो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ फिल करेगा। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ चूज करेंगे तो जो उनकी डेट ऑफ बर्थ है किसी बच्चे की पर्टिकुलर डेट ऑफ बर्थ डालनी है यहाँ पे। इसके बाद इनको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद स्टूडेंट पोर्टल ओपन हो जाएगा और वो स्टूडेंट पोर्टल इस तरीके से दिखेगा। इसमें अगर किसी बच्चे को अपनी डिटेल्स देख सकता है, जो भी उसके नेम वगैरह डिटेल्स हैं सारी डिटेल्स उसको दिख जाएंगी यहाँ पर। अगर किसी डिटेल में कोई करेक्शन करना हो तो वो यहाँ से अपडेट डिटेल्स वाला बटन क्लिक करेगा और अपनी जो भी पर्टिकुलर डिटेल्स हैं उनको एडिट करके यहाँ पर सेव चेंजेस कर देगा। सबमिट करते ही उसकी जो फाइनल डिटेल्स हैं वो अपडेट हो जाएंगी। अभी हम बात करते हैं इस वीडियो में कि उस बच्चे को चॉइस कैसे फिल करनी है। चॉइस फिल करने के लिए फिल इंटर्नशिप चॉइस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर एक चेतावनी दिखा रखा है, सभी 10 विद्यालय विकल्प एवं 2 ब्लॉक भरना अनिवार्य है। तो हम जो चॉइस ले रहे हैं वो टोटल 10 स्कूल की चॉइसेस हैं और साथ में 2 ब्लॉक की चॉइस हैं कि इन केस अगर आपको 10 चॉइस में से स्कूल नहीं मिलता है तो हम जो आपको ब्लॉक भरा हुआ है उस ब्लॉक में से कोई भी विद्यालय आवंटित कर देंगे। सभी विद्यालय विकल्प डिफरेंट होने चाहिए, आपके द्वारा पूरे सभी 10 विकल्प एवं 2 ब्लॉक भिन्न भिन्न होने चाहिए। इसको आगे कंटिन्यू करते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे अपने जो भी 10 विकल्प हैं वो पूरित करेंगे। अपनी पसंद के जिन जिन स्कूलों में आप इंटर्नशिप करना चाह रहे हैं उन स्कूलों की लिस्ट आप तो पहले से ही तैयार कर सकते हैं और उनको फिर यहाँ से चूज करके यहाँ पर पोर्टल पर फिल कर देंगे।
बस ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये सभी दस विकल्प अलग अलग होने चाहिए। कोई भी अगर विकल्प सेम होता है या रिपीट होता है तो आपका ये फॉर्म सबमिट नहीं होगा और आपको फिर से सारे विकल्प फिर से भरने पड़ेंगे।
इसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। जो दस विकल्प हैं वो विद्यालय के दस विकल्प हैं। आप इसमें ब्लॉक कोई भी रिपीट कर सकते हैं, लेकिन स्कूल जो है वो सेपरेट होने चाहिए। जैसे आप एक ब्लॉक को रिपीट करके आप उसमें अलग अलग स्कूल ले सकते हैं। अगर एक ही ब्लॉक में आपको दस स्कूल मिल जा रहे हैं तो आप वो चूज़ कर सकते हैं। बस ये ध्यान रखना है कि आपको दस स्कूल जो हैं वो अलग अलग सेपरेटली फिल करने हैं।
जब ये दस विकल्प आप पूरित कर देंगे, इसके बाद यहाँ पर आपको दो ब्लॉक की चॉइस फिल करनी है। ब्लॉक, जिन ब्लॉक में अगर आपको ये दस स्कूल नहीं मिलते हैं, दस स्कूल की चॉइस नहीं मिलती है, तो आप किस ब्लॉक में जाना पसंद करेंगे वो आपको प्रेफर्ड डालना है यहाँ पर। तो जैसे सपोज करते हैं कि मार्ट पहला ब्लॉक हो गया, मथुरा दूसरा ब्लॉक हो गया, नगर क्षेत्र मथुरा, ये दो ब्लॉक हमने चूज कर लिए हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको ये पूरी चेकलिस्ट एक्सेप्ट करनी है जिसमें आपको मेंशन किया गया है कि आपका जो इंटर्नशिप आप कर रहे हैं वो आपके किसी भी रिलेटिव के स्कूल में आप नहीं करेंगे। तो ये आपको सेलेक्ट करना है, ये भी आपको सेलेक्ट करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको सबमिट चॉइसेस करनी है। जैसे ही आप सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे तो ये आपको मैसेज दे देगा, विकल्प सफलतापूर्वक भरे गए हैं, अलॉटमेंट लेटर की प्रतीक्षा करें। बस इतना सा काम आपको करना है, इससे आपके सारे विकल्प फिल हो जाएंगे और आपका जब इंटर्नशिप लेटर अलॉट होगा तो आप फिर ये लेटर अपना कॉलेज से प्राप्त कर सकते हैं और अपने विद्यालय में इंटर्नशिप के लिए जा सकते हैं। ऐसी महत्वपूर्ण अपडेट्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने साथियों के साथ शेयर करें जिससे कि उनको इंटर्नशिप विकल्प भरने में कोई दिक्कत ना हो। अगर किसी को कुछ इश्यू आ रहा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप वहां पे ज्वाइन कर लीजिए और अपने जो भी डाउट्स हैं वो आप डायरेक्ट वहां पर आप हमसे पूछ सकते हैं। Thanks for watching. Thank you.